नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो गाइस आज जो है Bihar stet का एस टेट का जो पेपर हुआ है 19 मई की all shift का, मतलब पहली शिफ्ट प्लस सेकंड शिफ्ट, तो इन दोनों शिफ्टों के जितने भी क्वेश्चन हैं सारे के सारे देख लेते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहूँगा, जो लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, मोपला विद्रोह कब हुआ? मोपला विद्रोह की बात करें तो ये हुआ था 20 अगस्त 1921 में। अगला, हीराकुंड बांध कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है उड़ीसा में। और ये हीराकुंड बांध जो है वो महानदी पर बना है। और महानदी को क्या कहते हैं? उड़ीसा का शोक भी कहते हैं। उड़ीसा का शोक भी कहा जाता है महानदी को। अगला है, संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष का नाम बताओ। तो ये हो जाएंगे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगला है, सबसे ज़्यादा चीनी की मिलें जो हैं वो कहाँ पर हैं? तो वो है उत्तर प्रदेश में। टोटल कितनी मिलें हैं? एक सौ सत्तावन। अगला है, पेरिस की संधि कब हुई? पेरिस की संधि की अगर बात करें तो ये हुई थी दस फरवरी दस फरवरी सत्रह सौ तिरसठ में हुई। अगला, यूएनओ का फुल फॉर्म बताओ। तो यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन। अगला, स्केल से क्या मापते हैं? स्केल से वजन या द्रव्यमान को मापा जाता है। अगला, माउंट एवरेस्ट की दिशा बताओ। तो माउंट एवरेस्ट की दिशा जो है सत्ताईस डिग्री उनसठ मिनट उत्तर से छियासी डिग्री छप्पन मिनट पूरब पर है। अगला है, विद्युत आवेश का मात्रक क्या होता है? तो ये होता है कूलाम। अगला है, एक विद्यालय में पाठ्य पुस्तक का क्या मतलब होता है? तो एक ऐसी पुस्तक है जिसमें अध्ययन की किसी शाखा की सामग्री को समझाने के इरादे से उसका व्यापक संकलन होता है। अगला है, बास्केटबॉल में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? तो टोटल पाँच खिलाड़ी होते हैं बास्केटबॉल में। अगला है, आलू का झुलसा रोग किसके द्वारा होता है? तो फाइटोफ्थोरा इन्फेस्टान नामक फफूंद के कारण। अगला है, विश्व में किस देश की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है? तो वो देश हो जाएगा भारत देश हो जाएगा। अगला है, 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य का जनसंख्या घनत्व सबसे ज़्यादा है? तो वो राज्य हो जाएगा बिहार। अगला है, फ्रांस की क्रांति कब घटित हुई? फ्रांस की क्रांति कब हुई थी? 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी को फ्रांस की क्रांति हुई। अगला है, पाक जल डमरू मध्य किन देशों को अलग करता है? तो भारत और श्रीलंका। नेक्स्ट है, भारत का राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसको देता है? तो भारत का राष्ट्रपति जो है वो उपराष्ट्रपति को अपना त्यागपत्र देता है।
अगला, बिहार में गरीबी कम करने के लिए कौन सी योजना आई? तो जीविका योजना आई। नेक्स्ट है, यूएनओ की स्थापना कब हुई? तो ये हुई थी 1945 में यूएनओ की स्थापना हुई। अगला है, सूचना का अधिकार अधिनियम कब बना? तो 15 जून 2005 को बना। नेक्स्ट है, स्थायी बंदोबस्त कब लागू हुआ? तो ये लागू हुआ सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में। अगला है, जर्मनी की मुद्रा क्या है? जर्मनी की मुद्रा है यूरो। क्या है? यूरो। नेक्स्ट है, असहयोग आंदोलन कब हुआ? तो ये हुआ था एक अगस्त 1920। अगला है, बिहार के पहले उपराज्यपाल कौन है? तो sir Charles Stuart Bailey. Next है, संथाली विद्रोह कब हुआ? संथाली विद्रोह की बात करें तो ये 1855 में हुआ था। अगला है, यूपीएससी के सदस्यों की संख्या किसके द्वारा निर्धारित की जाती है? तो राष्ट्रपति के द्वारा निर्धारित की जाती है। अगला, एक हेक्टेयर में कितने वर्ग मीटर होते हैं? तो दस हज़ार वर्ग मीटर होते हैं एक हेक्टेयर में। अगला है, भारत के किस राज्य की जनसंख्या सबसे कम है? तो वो राज्य हो जाएगा सिक्किम। अगला है, पटना में गोल घर की स्थापना कब हुई? तो सत्रह सौ छियासी में हुई थी। अगला है, बिहार में मुख्यमंत्री की शपथ सबसे ज़्यादा किसने ली है? तो नीतीश कुमार ने सबसे ज़्यादा ली है शपथ। अगला है, लोकसभा में अनुसूचित जातियों के लिए सीटों की जो संख्या है वो कितनी है? तो वो हो जाएगी संख्या चौरासी। नेक्स्ट है, बंधन एक्सप्रेस का संबंध कौन से देश से है? तो वो हो जाएगा बांग्लादेश से है। अगला है, भारत का कौन सा राज्य बांग्लादेश के साथ सीमा साझा नहीं करता? तो वो हो जाएगा झारखंड। अगला है, मुसोलिनी कहाँ का नेता था? तो ये था इटली का नेता था। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई? 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई। अगला, प्रथम विश्व युद्ध कब से कब तक चला? 1914 से 1918 तक। अगला, सोन नदी का उद्गम कहाँ से होता है? मध्य प्रदेश के अनूपपुर जिले में अमरकंटक। अगला, संवेग का एसआई मात्रक बताओ। तो किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड, मीटर सेकंड इनवर्स। अगला है, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड का संबंध बताओ। तो संवैधानिक सुधारों से संबंधित है मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड। अगला है, कृषि का निर्यात में कितने प्रतिशत का योगदान है भारत का? तो 2.2 परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप सागर बांध जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो राजस्थान के रावत भाटा में चंबल नदी पर।
अगला, जीवाणु द्वारा कौन सी बीमारियाँ होती हैं? टाइफाइड, बुखार, हैजा, तपेदिक, एंथ्रेक्स और टिटनेस। अगला है 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य की साक्षरता दर सबसे ज़्यादा है? तो वो राज्य हो जाएगा केरल राज्य। अगला है संजय गांधी जैविक उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो ये हो जाएगा पटना में स्थित है। नेक्स्ट है ब्लूम के द्वारा किसका वर्गीकरण किया गया है? तो शैक्षिक उद्देश्यों का मूल वर्गीकरण। अगला है अनुच्छेद 356 का संबंध बताओ। अनुच्छेद 356 में क्या है? भारतीय राष्ट्रपति को किसी विशेष राज्य में अपना शासन लागू करने और राज्य की सरकार को खारिज करने की अनुमति देता है। अगला है फोटोग्राफी उद्योग में किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? एसिटिक अम्ल या सिट्रिक अम्ल। अगला रूस की क्रांति कब हुई? तो रूस की क्रांति मार्च 1917 में तथा अक्टूबर 1917। अगला है गोलकुंडा किला कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है तेलंगाना में गोलकुंडा किला स्थित है। अगला है बिरसा मुंडा का जन्म कब हुआ था? तो 15 नवंबर 1875। अगला अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ है? तो हेग, नीदरलैंड। अगला उस राष्ट्रपति का नाम बताओ जो लोकसभा अध्यक्ष भी रह चुके हैं, तो नीलम संजीव रेड्डी। अगला राज्यसभा का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो टोटल छः वर्षों का होता है राज्यसभा का कार्यकाल। अगला है विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है? तो वो होता है एम्पियर। नेक्स्ट है चेरो जनजाति का संबंध कहाँ से है? तो उत्तर प्रदेश के दक्षिणी पूर्वी कोने से। अगला राष्ट्रपति के द्वारा कौन नियुक्त नहीं किया जाता? तो महाधिवक्ता नियुक्त नहीं किया जाता। अगला है गौरवपूर्ण क्रांति कहाँ पर हुई थी? तो ये हुई थी इंग्लैंड में। अगले क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन है वास्को डी गामा भारत कब पहुंचा? तो सन चौदह सौ अट्ठानवे में भारत पहुंचा था। अगला है स्वराज पार्टी की स्थापना कब और किसने की? तो जनवरी 1923 में देशबंधु चितरंजन दास तथा मोतीलाल नेहरू। अगला रेड डाटा बुक का संबंध किससे है? तो लुप्त प्राय प्रजातियों से संबंधित है रेड डाटा बुक। अगला हिंद स्वराज पत्रिका किसकी है? तो ये है महात्मा गांधी की। अगला है मानचित्र में नीले कलर से किसी को किसको दर्शाया जाता है? पानी को दर्शाया जाता है। नेक्स्ट है बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक का नाम बताओ, तो कांसी राम। अगला है वन संरक्षण अधिनियम कब पारित हुआ? तो 25 अक्टूबर 1980 को पारित हुआ था। अगला है काजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है असम। अगला है चिपको आंदोलन कब हुआ? तो उन्नीस सौ तिहत्तर।
अगला है, राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? तो मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति को शपथ दिलाता है। अगला, जनसंख्या के मामले में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो पहला स्थान हो जाएगा। और आज का लास्ट है अनुच्छेद तीन सौ बासठ का संबंध बता तो भारतीय राज्यों के शासकों के अधिकारों और विशेषाधिकारों को मान्यता देता है अनुच्छेद तीन सौ बासठ। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद।